लड़की हो या लड़के हमेशा किसी को परपोस करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि उनका परपोस दल रिजेक्ट हो जाता है या किसी-किसी का परपोसल वह सुईकार भी कर लेते हैं लेकिन एक्सेट और अनक्सेट करने की वज़ा से कभी-कभी प्रॉब्लम आपकी लाइफ में हो जाते हैं यदि आप चाहते हैं कि इस वैलेंटाइन्स डे आपके जीवन में कोई परिशानी नहों और आपका सच्चा प्यार आपको मिल जाए और आपकी प्रपोसल को एक्सेट कर लें तो अपनाए कुछ उपाई आज में लेकर आई हूँ उनी के लिए एक खास उपाई यदि आप इन उपाई को करते हैं तो आपको आपकी जीदिगी का सच्चा प्यार सरूर मिल जाएगा नमबर एक यदि आप जिस कमरे में सोते हैं जहाँ पर आप शेनकक्ष है वहाँ पर कभी भी आप बज जूटे बरतन ना रखें या फिर आप अपने कमरे में ये बात ध्यान रखें कि अंधेरा ना हो यदि आपके शेनकक्ष में अंधेरा है तो हमेशे एक छोटा बल्प लगा लीजिए जो हमेशे जल्दर है ताकि आपके शेनकक्ष में अंधेरा ना हो नमबर दो, यदि आप अपने शेनकक्ष की दिवारों पर यदि आप जोड़े के पक्षी या फिर कोई भी चीजे लगाते हैं, वह आपकी लव लाइफ को अच्छा बनाते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि पक्षी जादा खुंकार या फिर बहुत जादा ड्राव देना हो, पक नमबर चार, यदि आप अपने शीवन में प्यार पाना चाते हैं, तो उसके लिए जरूरी है कि आप जब भी खाना खा कर उपते हैं, तो खाना खाने के बाद आप जहां पर भी बरतन रखते हैं, वहां जूटे बरतन बिर्कुल ना रखें, अक्सर दिखा चाता है कि वाला प्यार है में जल्दी ये आपको एक्सेप्ट कर लेगा तो आप इन वेलेंटाइस डेज जलूर अपनाएगे ये अपाए ऐसा करने से आप इस वेलेंटाइस डे अपने सचे प्यार को पा सकते हैं मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे